आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी काली मिर्च आलू का एक चटपटा बहुत ही स्वादिष्ट एक सब्जी की रेसिपी। इस सब्जी को आप रोटी के साथ, चपाती के साथ, चावल के साथ सर्व कर सकते हो। नमस्कार, मैं संयुक्ता cooking fanatic चैनल में आप सबका स्वागत है। तो चलिए देख लेते हैं ये आलू का चटपटा सब्जी कैसे बनते हैं। सबसे पहले मैंने 500 ग्राम छोटा आलू लिया है, इसको उबाल के इसका छिलका निकाल लिया है। वजन के हिसाब से 500 ग्राम है। बस इसके ऊपर डालेंगे काली मिर्च वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर और डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट वन टीस्पून और डालेंगे नींबू का रस वन टेबलस्पून। अच्छे से हाथ के सहायता से हम इसे मैरिनेट करके रखेंगे, इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और मैरिनेट करके हम इसमें रख देंगे। करीब करीब पंद्रह से बीस मिनट हम इसे ऐसे ही रख देंगे। उसके बाद गैस के ऊपर एक पैन चढ़ा देंगे, उसमें डाल देंगे करीब करीब एक से दो टेबलस्पून तेल। तेल जब गर्म हो जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे जो आलू को हमने मैरिनेट करके रखा था वो हम डाल देंगे और मीडियम आंच पर हम आलू को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। आलू की सब्जी को आप कोई भी पार्टी में भी बना सकते हो, तंदूरी रोटी के साथ भी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो चलिए आलू हमारा फ्राई हो चुका है, अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब उसी तेल में हम दो मीडियम साइज़ का प्याज को स्लाइस में काट कर लिया है, बिल्कुल पतला पतला साइज़ में कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे छः से सात लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा छोटे छोटे टुकड़े में काट कर लिया है। तीन हरी मिर्च डाल देंगे। वन टेबल स्पून हम डालेंगे साबुत धनिया और वन टेबल स्पून हम डाल देंगे साबुत जीरा। इसे मीडियम आंच पर हल्का सा हम इसे फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा इसे भूनना नहीं है, जैसे प्याज लहसुन और अदरक का जैसे कच्चापन हम इसे दूर करना है, इसीलिए हल्का सा इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए ये फ्राई हो चुका है और इसे हम अब ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हम एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ कप दही। घर में जो दही रहता है नॉर्मल वही दही डाल देंगे हम इसमें और इसे फाइन पेस्ट बना लेंगे।
देखिए इस तरीके से फाइन पेस्ट बना लेना है। बस फिर से गैस के ऊपर हम पैन चढ़ा देंगे, क्या कढ़ाई कोई भी कुछ भी ले सकते हो आप। उसमें हम डाल देंगे तेल। दो से तीन टेबल स्पून हमने तेल लिया है, हाफ़ टी स्पून साबुत जीरा, हाफ़ इंच दालचीनी और दो जो ग्रीन इलायची है, हरी इलायची वो डाल देंगे। हल्का सा फ्राई हो जाएँगे, तब जो आँच को हम बिल्कुल लो कर देंगे। लो करने के बाद हम जो मसाला हमने पीस के रखा था प्याज और दही को, वो हम डाल देंगे। आँच को आप लो करके ये मसाला डालना और कंटिन्यूसली आप इसे चलाते रहना, क्योंकि दही है इसलिए हम ये फाट सकते हैं, इसलिए आँच को धीमी करके बिल्कुल लो करके उसके बाद ये मसाला पिसा हुआ मसाला डालना और कंटिन्यूसली चलाते रहना। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और डाल देंगे काली मिर्च। फिर से हम डालेंगे इसमें वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर और फिर से इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। आँच को आप इस टाइम मीडियम पर रख सकते हो, लेकिन इसके इस तरीके से आप चलाते रहना। दो से तीन मिनट हम अच्छे से इस तरीके से इसे फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे करीब करीब हाफ कप हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप जैसे ग्रेवी खाना चाहते हैं उसके हिसाब से इसमें पानी डालना। हाफ कप से एक कप आप पानी डाल सकते हो। कोशिश करना हमेशा ग्रेवी वाला सब्जी में गुनगुना पानी का इस्तेमाल कर, करना और तभी हमारा सब्जी जल्दी जल्दी बन भी जाता है और सब्जी का टेस्ट भी बरकरार रहता है। इसे ढक के हम दो से तीन मिनट इस मीडियम आंच पर पका लेंगे, कुक कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा आलू का चटपटा सब्जी, काली मिर्च का सब्जी बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। अब हम उसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च डाला है इसमें, थोड़ा टेस्ट और भी अच्छा लगता है इसका। अब इसे थोड़ा सा हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो चलिए ये potato sabji, हमारा आलू का सब्जी, काली मिर्च का सब्जी रेडी है। आप इसे तंदूरी रोटी के साथ, नान के साथ, किसी के साथ आप सर्व कर सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। थोड़ा यूनिक एक रेसिपी है। उम्मीद है रेसिपी आप लोग को ज़रूर पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना।